हलो प्यारे बच्चों, स्वागत आप सब का आपके अपने योटूब चैनल वीर एर्थ क्लास मैथ में हम कर रहे हैं चैप्टर 3.1 and क्योस्टन नमरी 7 That is the last question of our exercise 3.1 ये part 1 है, फिर second part second video में discuss करेंगे हमें find out करना है x plus y plus z यानि कि ये वाला angle x निकालना पड़ेगा, फिर हमें ये वाला angle y निकालना पड़ेगा और z फिर 3 का sum करके हमें बताना है अब हमें निकालना कैसे होगा, हम use करेंगे property linear pair की सबसे पहले हम easily निकाल लेंगे x की value निकाल लेंगे linear pair से इन दोनों का sum 180 degree होगा फिर हम z की value भी easy निकाल लेंगे, linear pair से इन दोनों का sum 180 degree होगा अब हो जब हम x और z की value निकाल लेंगे, तो y की value निकालने के लिए हमें इन triangle के, इस triangle के सभी angle का sum 180 degree वाले property यूज़ करने पड़ेगी तो 30, 90, 120 तो ये वाला angle आजएगा 60 degree हाला कि ये सारा कुछ हम explain करेंगे, आपको चिंता मत कीजिए ये 60 है, फिर इन दोनों का sum कितना हो जाएगा, 180 degree linear pair से हो जाएगा तो आपकी मर्ची है, कहीं से भी इसे start कर सकते हो मैं सबसे पहले x और z का मान निकाल लूँगा, फिलास्ट में y का मान निकाल लूँगा क्योंकि x और z का मान निकालना बहुती जी है तो क्या बोलेंगे x plus 90 degree is equal to 180 degree property क्या लगीगी, property लगीगी दोनों के पीछे linear pair linear pair, यानि कि दो angle से मिलकर जब बनता है और उसका sum क्या रहेगा, 180 degree रहेगा अब बताओ ये plus का 90 degree है, उस side जाके किस चीज़ का हो जाएगा minus का 90 degree हो जाएगा, तो 180 minus 90 तो x की value क्या आगी, x की value आगी आपके 90 degree यानि कि पहला angle x तो अपना final हुआ, कि x की value कितने आगी 90 degree आएगी, कलियर हो गई बात, ठीक है अब ये वाला हटा दू ना, इधर से, आपने नोट तो कर लिया हुआ linear pair, अब हम निकालते है second angle second angle कौन सा निकालेंगे, second angle निकालेंगे हम कौन सा अपना ये वाला angle जो नीचे है linear pair से बनना है z वाला, क्या निकालेंगे, z वाला तो क्या बुलेंगे हम, z पलस 30 degree और दोनों क्या है, 180 degree की equal होगे कारण क्या रहेगा, linear pair सो और फो में लिख दिया, मैंने LP यानि की linear pair कलियर है ये बात, अब बताओ ये जो plus का inside जाके किस चीज़ का हो जाएगा minus का, तो z is equal to 180 minus 30 degree then z is equal to अपना क्या आजाएगा, 150 यानि कि two angles अपने आगए कौन-कौन से, angle x and angle z, और दोनों क्या आगए x आगया 90 degree ये वाला angle कितना आगया, 90 degree है ना, ये वाला angle 90 degree और ये वाला angle कितना आगया, 150 degree, अब हमें y की value और निकालनी है तो अब धान से देखें, आपको दिख रहें नहीं ये वाले triangle, triangle का नाम देना चाओ तो a, b, c, इस वाले triangle में, ये वाला angle 90 degree, ये वाला angle 30 degree, तो ये वाला angle तो निकालना पड़ेगा, माल लेते हैं इस angle का नाम हम कुछ रख देते हैं जैसे इस angle का नाम हमने a रख दिया क्या रख लिया? a तो बताईए sum of all angle sum of sum of all angles angles in a triangle in a triangle किसी भी तिर्बुज में सभी कोणों का योग कितना होता है interior angle लिखना चाओ तो लिख लीज़े कितना होता है? 180 degree फिर दूसरा कुण सा है? 30 degree और ये last वाला जो मैं find out करना उसको हमने क्या माना है? a माना है क्या माना है? a ये किसके equal होंगे? 180 degree के 90, 20, 90, 30 90, 30, 120 120 plus a is equal to 180 degree then a is equal to 180 minus 120 degree then a is equal to 180 में से 120 गया कितना आ जाएगा? 60 degree यानि कि a की जो value आ गई 60 degree आ गई अपनी कितना आ गई? 60 degree लेकिन a तो हमें निकालना ही नहीं है हमें तो y निकालना है तो लेकिन a का जो मान अपने पास आ गया उसका हम benefit उठाएंगे कैसे उठाएंगे? देख लिजिए ये जो a की value आ गई कितना आ गई? 60 degree कितना आ गया? 60 degree यह 60 degree आगया अब आपको पता है कि यह जो पूरा angle बन रहा है यह क्या बन रहा है linear pair बन रहा है linear pair बन रहा है तो a plus y is equal to क्या होगा next slide पर चलें क्या a plus y linear pair से a plus y a plus y दोनों का सम क्या होगा 180 degree होगा कारण क्या दोगे linear लिख देते हैं अभी तो space अपने पास linear pair अब बताओ A का मान आपने कितना निकाला है A का मान आपने 60 निकाला है Y का मान निकालना चाहोगे is equal to 180 तो Y is equal to क्या जाएगा 180 minus 60 degree then Y is equal to क्या जाएगा 120 degree क्या जाएगा 120 degree तो Y का भी मान आ गया अपने पास अब हमें final जो result निकालना था वो निकालना था हमें X plus Y plus Z इसकी value हमें find out करनी थी सबसे पहले X की value देखो 90 degree X की value क्या है 90 degree तो X की जगा क्या रखेंगे 90 degree Y का मान ये राभी निकाला है 120 और Z का मान हमें पिछे निकाला था Z का मान कितना आया था 150 क्या बोलेंगे 150 तो इन सब को sum करेंगे इन सब का क्या करेंगे Sum करेंगे देखो या तो आप सिधा ही कर लीजिए 120 और 90 80 जोडेंगे तो 200 यानि 210 210 और 310 310 plus 50 360 यानि कि सभी एंगल कितने आ गए सभी एंगल आपके 360 आ गए और इक बटा राज की बात बताऊं ये अपनी property भी होती है property क्या होती है की किसी answer आ चुका लें एक राज की बात बताता हूा कोई भी जब ट्रैंगल आप लेते हो कोई भी जब आप ट्रैंगल लेते हो ये मैंने ट्रैंगल ले लिए अब इसके जब आप exterior angle आगे की तरफ बढ़ाओगे, ये वाला exterior angle हो गया, ये वाला exterior angle हो गया, ये वाला बढ़ाओगे, तो ये वाला exterior angle हो गया, इस side को बढ़ाओगे, तो ये वाला exterior angle हो गया, तीन exterior angle ले लिए, और तीन exterior angle माल लेते हैं, ये वाला क्या था, X, ये वाला क्य एंगल 1, एंगल 2 and एंगल 3 sum of all exterior angle in a triangle is always equal to 360 degree किसके equal होता है 360 degree के equal होता है यह property है इसे आप याद भी कर सकते हो लेकिन याद करने से एक्जाम में नंबर थोड़ी ना मिलेंगे हमें तो पूरा इसे explain करना पड़ेगा जैसे मैंने यहाँ आपके सामने explain किया है सबसे पहले x का मान फिर z का मान फिर अंदरूनी एंगल a का मान फिर by का मान और तीनों कसम कितना आजाएगा 360 यह था आपके exercise 3.1 के 7th part का 1st part अब करेंगे 2nd part फिलाल के लिए इतना ही वो करेंगे नेक्स वीडियो में thanks and have a nice day